नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं myfundamental. तो दोस्तों आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं kalyan ज्वेलर्स लिमिटेड के बारे में। तो दोस्तों अगर इसके शेयर्स आपके पास पड़े हुए हैं तो एक भी शेयर्स मत बेचिएगा, पहले इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, उसके बाद चाहे जो मर्जी करिएगा वो आपकी मर्जी है। पंद्रह परसेंट पे इसकी दोस्तों डिस्काउंट लिस्टिंग हुई है, तो आपको चिंता ज़रूर हो गई होगी कि हमारा पैसा जो है वो पंद्रह परसेंट नीचे आ गया है और हो सकता है आगे भी नीचे आ जाए, तो हो सकता है आप यहाँ से लॉस बुक करके निकल रहे हों। बट अगर आपने अभी तक बेचा नहीं है या फिर इस गिरावट से आप अपॉर्चुनिटी को ले रहे हैं तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिए। प्रीवियस क्लोज आप इसका देख सकते हैं 87 है दोस्तों, ओपनिंग होती है इसकी 73.95 पे, काफ़ी कमज़ोर ओपनिंग होती है और ये हाई बनाता है 81 का। और अगर मैं लो की बात करूँ तो 72.90 का इसने यहाँ पे लो बनाया है। यहाँ पे मैं छोटा सा लॉस और लेने की आपको सजेशन दूंगा और आपको जो रिवॉर्ड मिलेगा वो अच्छा खासा मिलेगा। वो मैं आपको डेफिनेटली आगे बताऊंगा कि आप कैसे इससे अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। जस्ट दो लॉजिक्स को आपको फॉलो करना पड़ेगा। पहले मैं आपको वॉल्यूम दिखा देता हूं, आज डिलीवरी कैसी उठाई गई है ये देखना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ट्रेडेड वॉल्यूम की अगर मैं बात करूं तो चार करोड़ ग्यारह लाख छिहत्तर हज़ार से ज़्यादा जो शेयर्स हैं वो अभी तक ट्रेड हो चुके हैं। ऑर्डर बुक देखना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑर्डर बुक में आप साफ साफ देख सकते हैं कि सेलिंग प्रेशर आपको साफ दिखाई दे रहा है। बाय ऑर्डर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे twenty eight lakh sixteen thousand five hundred sixty one shares order book में लगे हुए हैं और सेलिंग क्वांटिटी की अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं sixty four lakh seventy three thousand three hundred eighty shares लगे हुए हैं। तो साफ आपको यहाँ पे सेलिंग प्रेशर दिखाई दे रहा है। बट आज मार्केट का सेंटीमेंट अच्छा है, बट हो सकता है थ्रेट तो मार्केट में रहता है कि आगे भी मार्केट का सेंटीमेंट ख़राब ना हो जाए, वो डेफिनेटली रहता है, किसी को पता नहीं है और कोई भगवान नहीं है, जस्ट एस्टिमेट्स होते हैं और अगर एस्टिमेट सही बैठ जाए तो बंदा राजा, नहीं बैठ जाए तो कंगाल। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ percentage of deliverable quantity to traded quantity तो 44% की डिलीवरी यहाँ पे उठाई गई है, यानी कि कोई यहाँ पे अच्छा खासा माल उठा रहा है, इस गिरावट का पूरा पूरा फ़ायदा यहाँ पे उठा रहा है। तो दोस्तों चलिए पहले बात कर लेते हैं हम लॉजिक्स की। पहला मैं आपको लॉजिक बताना चाहूँगा गोल्ड का। गोल्ड का ये बिजनेस करते हैं तो डेफिनेटली गोल्ड प्राइसेस बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट इनको करते हैं। तो गोल्ड प्राइसेस अभी चल रहे हैं 45,000 के नीचे। तो 45,000 के नीचे अगर ये चल रहे हैं तो इससे इनको कैसे फ़ायदा होगा। जब गोल्ड 50,000 प्लस चल रहा था तो डेफिनेटली आप सोचते हैं कि यार अभी गोल्ड बाय नहीं करना चाहिए। जिसे मजबूरी है वो तो बाय करेगा ही करेगा, जिसके घर पे शादी है वो गोल्ड चाहे सत्तर पहुंच जाए या अस्सी पहुंच जाए उसे करना ही पड़ेगा। बट जो गोल्ड ऐसे बाय करता है इन्वेस्टमेंट पर्पस से या फिर किसी भी वजह से, वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सिक्योर हो जाता है और वो डिप का वेट करता है। डेफिनेटली सभी करते हैं, आप रिटेल निवेशक हैं तो आपको पता होगा कि आप डिप का वेट करते हैं या फिर नहीं। इसी लॉजिक में मैं इंक्लूड करना चाहूँगा कि जैसे जैसे कोविड नाइन्टीन ठीक होगा तो गोल्ड प्राइसेस जो है वो दोस्तों आपको कंसोलिडेट या फिर गिरते हुए दिखेंगे। मैं आपको बताऊंगा, आप चार्ट देखिएगा 2016 का, 2017 का और 2018 का, जब मार्केट में अच्छी खासी रैली चल रही थी तो गोल्ड प्राइसेस नेगेटिव में रिटर्न्स दे रहे थे। और ये फैक्चुअल चीज़ें हैं, ये हालांकि हर बार नहीं होता है, बट अगर आप देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि जस जब मार्केट अच्छा खासा होता है तो गोल्ड प्राइसेस आपको गिरते हुए दिखते हैं। तो गोल्ड प्राइसेस अगर गिरेंगे तो इनकी सेल्स बढ़ेंगी, अगर सेल्स बढ़ेंगी तो डेफिनेटली आपका जो फंडामेंटल है वो भी बढ़ेगा। फंडामेंटल अगर कंपनी का बढ़ेगा तो आपका जो प्राइस, शेयर प्राइस है वो भी बढ़ेगा, और अगर शेयर प्राइस बढ़ेगा तो आपको अच्छा खासा मुनाफा भी होगा। तो ये तो आ गया पहला लॉजिक, बट कंपनी की इतनी रीच भी होनी चाहिए। तो दोस्तों Kalyan jewellers one of the best company in India है, यानी कि गोल्ड के मुकाबले, गोल्ड के मामले में ये कंपनी नंबर वन पोजीशन पे खड़ी हुई है। और अगर आप इनका एम्बेसडर देखेंगे तो कौन है, वो है अमिताभ बच्चन जी। तो आपको एम्बेसडर पे हालांकि ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए, बट डेफिनेटली अच्छी खासी यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो आपके फेवर में दिखता है। तो आपको दो चीज़ें, दो लॉजिक्स मैंने बता दिए हैं कि आपको इन लॉजिक्स को फॉलो करना है। तो आपको एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि यहाँ पे लो को फॉलो करें, आपको जो स्टॉप लॉस लेके चलना है वो इसका लो लेके चलना है 72.90 का। यहाँ से रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो आपके फेवर में रहेगा। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।